हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी कचौड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे मैं सूजी और हरे मटर से बनाऊँगी। तो अभी मटर का सीज़न चल रहा है तो ऐसे में यदि ये रेसिपी आपने नहीं बनाई तो फिर क्या बनाया। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही खस्ता ये कचौड़ियाँ बन करके तैयार होती है। इस तरह से रेसिपी आप बनाकर यदि बच्चों को भी देंगे लंच बॉक्स में तो वो भी बहुत ही प्यार से खाएँगे। यदि आपको कहीं ट्रैवलिंग पे भी जाना हो तो आप इसे बना करके ले जा सकते हैं। दो से तीन दिनों तक आराम से आप इसे खा सकते हैं, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ग्राइंडिंग जार में दो सूखी लाल मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, छः से सात लहसुन की कलियाँ और एक छोटे साइज़ की प्याज इस तरीके से कट करके ले लेंगे। साथ ही अब यहाँ कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो इसमें मैं आधा चम्मच साबुत जीरा, आधा चम्मच सौंफ, हरी वाली जो सौंफ होती है, साथ ही डालेंगे साबुत धनिया एक चम्मच भरकर और एक चम्मच डालेंगे यहाँ पर कसूरी मेथी। अब इन सारी चीज़ों को डाल करके ना इसे दरदरा सा पीस लेंगे। आप चाहे तो इसे खलबत्ते में कूट भी सकते हैं, बट इस तरीके से काम बहुत ही आसान हो जाता है, बहुत ही जल्दी हो जाती है। तो दो बार मैंने इसे पल्स मोड पर पीस लिया, अभी मैं इसे साइड पे रखती हूँ। अब स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कप उबले हुए मटर लिए हैं। तो मटर को मैंने आठ से दस मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से उबाल लिया है और मटर आप देख सकते हैं बिल्कुल ही सॉफ्ट है हमारी। तो इसमें जो एक्स्ट्रा पानी था उसे मैंने निकाल लिया है। अब मैं यहाँ पर एक पोटैटो मैशर लेकर इसे इस तरीके से हल्का हल्का सा इसे मैश कर दूंगी। तो यहाँ मटर को हमें बिल्कुल ही बारीक से पीसना नहीं है, बस मैशर से इसे फिफ्टी परसेंट तक हमें इसे क्रश कर देना है। इस तरीके से मैश कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमारी मटर अच्छे से मैश हो चुकी है। तो अभी मैं इसे साइड पे रखती हूँ। तो अब यहाँ पर मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही चटपटी सी स्टफिंग कचौड़ी के लिए। तो गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है, उसमें मैंने दो छोटी चम्मच सरसों का ऑयल लिया है और यहाँ पे जो मैंने मसाले को दरदरा सा पीसा था ना, तो मसालों को यहाँ पर डाल देंगे तेल में और एक मिनट तक इसे अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही मसाले थोड़ी सी भून जाएगी तो यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। साथ ही हमारी स्टफिंग को बहुत ही स्वादिष्ट बनाने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच बेसन। तो बेसन डालकर इसे फिर से एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए हमारे मसाले बहुत ही बढ़िया से भून चुके हैं। अब यहाँ पे जो मैंने मटर को मैश करके रखा था ना, उसे भी यहाँ पर ऐड कर देंगे। अब इन मसालों के साथ मटर को भी बढ़िया से भून लेंगे। तो बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही चटपटी सी हमारी ये स्टफिंग बन करके तैयार होती है। और सबसे ख़ास बात इस कचौड़ी की मैं आपको बता दूं कि इसे ना आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं, इसके लिए आपको कोई भी सब्जी वगैरह किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट ये बनती है ना। और इसमें जो मैंने मसाले को जो दरदरा सा कूट करके डाला है, इसकी वजह से ये जो स्टफिंग बनी है, बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनी है, बहुत ही स्पाइसी बनी है, बहुत ही स्वादिष्ट ये कचौड़ी बनती है। आप एक बार ट्राई ज़रूर से कीजिएगा। तो यहाँ देखिए हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं तो इसे मैंने निकाल लिया है। वापस से गैस पे मैंने वही कढ़ाई रखी और इसमें मैं दो ग्लास पानी ले रही हूँ। अब इस पानी में ही डालेंगे एक चम्मच नमक, आधा चम्मच अजवाइन और एक चम्मच यहाँ पर डालेंगे कुकिंग ऑयल। आप यहाँ पे कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, मैं यहाँ पे सरसों का ही तेल डाल रही हूँ। तो एक चम्मच भर मैंने यहाँ पे डाला है और यहाँ पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही पानी यहाँ पे हल्की सी गर्म हो जाएगी तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ सूजी। तो ये सूजी हमारी ढाई सौ ग्राम है। एक पैकेट मैंने यहाँ पर सूजी ली है। ये सूजी बहुत ही फ्रेश होती है। आपके पास मोटी पतली जो भी सूजी हो आप इस रेसिपी को बनाने के लिए ले सकते हैं। तो यहाँ पे सूजी को धीरे धीरे करके गर्म पानी में डाल देंगे और इस स्टेज पे फ्लेम को हमें बिल्कुल ही लो कर देना है। हाई फ्लेम पे यहाँ पे सूजी को हमें कुक नहीं करना है। लो फ्लेम पे इसे कुक करेंगे तो सूजी बढ़िया से यहाँ पे पक जाएगी और ये सारे पानी को एब्जॉर्ब कर लेगी अपने अंदर। तो फ्लेम को यहाँ हमें बिल्कुल ही लो रखना है। लो फ्लेम पे यहाँ पे सूजी को इस तरीके से चलाते हुए कुक कर लेंगे। याद रहे यहाँ पे सूजी में लम्स नहीं आने चाहिए। तो ये देखिए, एक से डेढ़ मिनट में सूजी हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है। इसे हमें बहुत ज़्यादा यहाँ पर सुखाना नहीं है, बस इसी तरीके से मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसे मैं ढक करके पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देती हूँ ताकि यहाँ पे स्टीम में हमारी सूजी बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए। अब ये हल्की सी ठंडी हो गई तो इसे मैंने अलग से थाल में निकाल लिया है। तो अभी ये हमारी थाल में चिपक रही है, बट मैं इसे अच्छे से मैश करूँगी। तो इसे जितने अच्छे से मैश कर लेंगे ना तो ये बर्तन में चिपकना बंद हो जाएगा। तो अभी ये थोड़ी सी गर्म है तो हाथों पे भी गर्म लग रही है, बट इतना गर्म रहते हुए हमें ये प्रोसेस कर लेना होता है। यहाँ पे इसे हमें बिल्कुल आटे की तरह गूंथना है मसलते हुए। तो इसे मसलते मसलते ना इसे बिल्कुल ही स्मूथ सा इसका हम डो तैयार करेंगे। डो आप जितनी अच्छी से बनाएंगे उतनी ही अच्छी आपकी कचौड़ियाँ फूली फूली बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पे मसलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये देखिए इसे मैंने मसलते मसलते एकदम सॉफ्ट सा चिकना बना दिया है और अब ये थाल में बिल्कुल भी नहीं चिपक रही, आप देख रहे हैं ना। यदि आपकी थाल में ये चिपक रही है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे फिर से मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट सा स्मूथ सा हमारा ये डो बन करके तैयार हो चुका है। इधर हमारी ये चटपटी सी स्टफिंग भी बन करके तैयार है। तो चलिए अब मैं इसकी कचौड़ियाँ बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो इस तरीके से छोटी सी बॉल्स लेंगे और हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाकर जैसे कचौड़ियाँ जो बनाते हैं मैदे की, उसी तरीके से इसका भी हम डो बना लेंगे और इस तरीके से इसे फैला लेंगे। और इसमें एक चम्मच ये जो मटर वाली जो चटपटी सी जो मैंने स्टफिंग बनाई है इसके अंदर स्टफ्ड कर देंगे और इस तरीके से ऊपर की ओर खींचते हुए इसे अच्छे से कवर कर लेंगे। तो बहुत ही आसानी से ये चीज़ें हो जाती है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है और बहुत ही आसान होता है इस, इन कचौड़ियों को बनाना। एक बार आप बनाएँगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा, बहुत ही ईजी होती है। और ये जो कचौड़ियाँ हैं ना, बच्चों, बड़ों सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, आती है। इस तरीके से आप बनाकर बच्चों को भी देंगे तो लंच बॉक्स में बहुत ही आसानी से खा सकते हैं। यदि आप बच्चों की लंच बॉक्स के लिए बना रहे हैं ना तो मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगी कि आप इन सारी तैयारियों को ना रात में ही करके आप रख सकते हैं और सुबह बस इसे कचौड़ी का शेप देकर आप इसे फ्राई कर दीजिए और झटपट से आप बच्चों को इसे लंच बॉक्स में दे सकते हैं। यदि आप चाहें तो इसे एज अ स्नैक्स चाय के साथ भी आप शाम को बना करके खा सकते हैं। किसी भी टाइम पे ये नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है। सुबह के नाश्ते में, शाम के नाश्ते में या बच्चों की टिफ़िन का हो टेंशन तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही ईजिली यहाँ पर हमारी ये कचौड़ियाँ बन करके तैयार हो जाती है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पे जितना फ्राई करना है, मैं अभी उतनी ही कचौड़ियाँ बनाऊँगी। सारी हमें यहाँ पे नहीं बनानी है, क्योंकि यदि बना करके रख देंगे ना तो ये सूख जाएगी और फ्राई होते समय टूट सकती है। तो जो हमारा जो सूजी का जो आटा बच गया है, उसे मैंने अभी अच्छे से ढक करके रख दिया है। और इतनी कचौड़ियाँ भी हमें फ्राई करनी है तो चलिए मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ। अब कचौड़ियाँ हमारी फ्राई होते समय टूटे ना, फटे ना तो उसके लिए हम क्या करेंगे ना कि तेल को पहले अच्छे से हाई फ्लेम पे गर्म कर लेंगे। और जैसे तेल बढ़िया से यहाँ पे गर्म हो जाएगी तो फ्लेम को लो कर देंगे। एकदम लो फ्लेम पे हमें इन कचौड़ियों को फ्राई करना होता है। लेकिन हमें पहले तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद ही फ्लेम को लो करेंगे। तो इस तरीके से यदि आप इन कचौड़ियों को फ्राई करेंगे तो ये कभी भी नहीं फटेगी और एकदम फुली फुली, एकदम खस्ता हमारी कचौड़ियाँ बन करके तैयार होगी। तो बहुत ही ईजी है इस रेसिपी को बनाना। बस छोटी छोटी सी इसमें जो टिप्स मैंने बताई है, यदि उन्हें फॉलो करेंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट आपकी कचौड़ियाँ एक ही बार में बन करके तैयार होगी और आप दोबारा इसे ज़रूर से बनाएँगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। यदि बच्चों को लंच बॉक्स में देना है तो आप इस सारी तैयारियों को आप रात में करके रख सकते हैं, क्योंकि सुबह तो बच्चों को बहुत ही जल्दीबाजी होती है। तो मैं भी इसे अपने बच्चों की लंच बॉक्स के लिए ही बना रही हूँ। तो मैंने सारी तैयारियों को रात में ही करके रख लिया था और सुबह से इसे फ्राई करके बच्चों को लंच बॉक्स में दे दिया है। तो इस तरीके से ये देखिए, चार से पाँच मिनट में हमारी कचौरियाँ बहुत ही बढ़िया से गोल्डन कलर हो चुकी है। और ये आप देख रहे हैं ना, साइज़ में बिल्कुल दुगनी हो गई है। एकदम फुली फुली, एकदम खस्ता कचौरियाँ हमारी बन करके तैयार हुई है। तो सूजी और हरे मटर से ये बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही चटपटी कचौड़ियाँ बनती है। आप एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मेरा दावा है कि आपके घर में बच्चे और बड़े सभी को बहुत ही पसंद आएगी।
तो ये देखिए, इसकी मैं प्लेटिंग कर लेती हूँ। इन कचौड़ियों को मैं टोमेटो केचप के साथ सर्व कर रही हूँ। यदि आप चाहें तो इसे ग्रीन चटनी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये देखिए, बहुत ही स्वादिष्ट, एकदम लाइट वेट, एकदम खस्ता कचौड़ियाँ हमारी बन करके तैयार हुई है। बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनी थी, बच्चे और बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी। तो इस तरीके से आप एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आप मैदे की कचौड़ियाँ खाना भूल जाएंगे। यदि आप चाहें तो एज अ स्नैक्स आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है चाय के साथ भी ये। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी यदि आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.